terrace पर जब हम सब्जियाँ उगाते हैं तो उनके जो ग्रो बैग कंटेनर या क्यारी होते हैं, उनके नीचे हम ईंटें वगैरह रख देते हैं ताकि जो लेंटर है हमारे उसमें सीलन ना आए। तो वहीं पे हमें फूलों वाले पौधे भी रखने होते हैं छोटे छोटे गमले होते हैं, डिब्बे होते हैं, बोतलें होती हैं तो उनको हमें रखने के लिए कुछ ना कुछ हाइट देनी होती है। तो मैंने आज कुछ हाइट का जुगाड़ किया है। क्या मैंने ये बनाया है, स्टैंड बनाया है तीन लेयर वाला। तो मैं हूँ amarjeet और आप देख रहे हो SainiTerraceKitchenGarden। तो देखिए दोस्तों, मैंने ये बनाया है फ्री का, फ्री का बनाया है ये जुगाड़ मैंने, और कैसे बना दिया है इसको, एक भी पैसा मैंने खर्च नहीं किया है। ये दीवार देख रहे हो, इधर से आधे दिन की धूप नहीं लगती है, शेड आ जाती है तो पौधे जलेंगे नहीं धूप में। और उधर मैंने रखे हुए थे, पूरे दिन की धूप लगती थी तो जल गए हैं पौधे, बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं। तो यहाँ पे मैं इनको इस स्टैंड के ऊपर रखूँगी। और ये स्टैंड देखिए, नीचे एंगल आप देख रहे हो, लोहे का एंगल है। ये वर्कशॉप से लेके आई थी मैं दो तीन साल पहले से। इसको मैं प्लांट्स के लिए यूज कर रही हूँ, ख़राब हो गए थे वर्कशॉप में तो मैंने इनको यहाँ रख दिया है। अब मैं इनके ऊपर इस तरह से मैंने ईंटें नीचे रख के, ईंटें पड़ी हुई थी, ईंटें नीचे रखी और ऊपर से ये फट्टे रख दिए हैं। फट्टे ख़राब हो रहे हैं, इनका भी मैं यूज कर रही थी पहले, उधर रखे हुए थे तो मैंने इनको यहाँ पे सेट कर दिया है। अब मैं इनको तीन लेयर में मैंने देखिए पीछे मैंने पाँच से छः ईंटों की लेयर लगाई, उसके बाद चार ईंटों की लगाई, उसके बाद दो ईंटों की लगाई। इस तरह से मैंने तीन लेयर लगा दी है इसकी। और साइड्स में बेंच, यहाँ से मैंने इन पौधों को उठाया है। देखिए कितना डस्ट हो गया था यहाँ, तो हमें इसे टाइम टाइम से सफाई भी करनी होती है, नहीं तो पौधों के नीचे काफ़ी ज़्यादा सीलन हो जाती है बरसात के मौसम में। और ये छोटे-छोटे मैंने यहाँ पे रख दिए हैं, अब ये भी हरे हो जाएंगे बरसात पड़ने लगेगी तो। अभी तक तो जले मरे से हो गए थे गर्मी के कारण, बिल्कुल ख़त्म हो गए थे पौधे सारे। तो अभी इनकी नई शुरुआत होगी, नया गार्डन बन जाएगा और सज जाएगा, नई सब्जियां, नई पौधे अभी और ग्रोथ लेंगे और कटिंग वगैरह लगाएंगे। तो यहाँ रख दिए हैं, ये रख के चले गए हैं। इनकी हेल्प ली थी क्योंकि अकेली से नहीं होता है, इन्होंने ही ये स्टैंड बनाया है मेरे साथ लग मिलकर, तो हम दोनों ने बनाया है। और इस तरह से ये लुक मैंने अभी इसको दिया है। देखिए कैसा लग रहा है। अगर आपको ज़रा से भी अच्छा लग जाए तो please like कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। तो देखिए इस तरह से मैंने तीन लेयर में ये स्टैंड बनाया है और तीन लेयर हमारे पौधे इसके ऊपर सेट हो गए हैं। तो फ्री में हमने कुछ भी खर्च नहीं किया है, फ्री में ही इनको रख दिया है वेस्ट पड़े सामान से बनाकर और हमारे पौधे भी सेट हो गए हैं। इसके ऊपर हमें स्टैंड खरीदने की ज़रूरत नहीं, कोई पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और हमें गमले भी हम, मैंने बहुत कम लिए हैं, ऐसे ही जुगाड़ू गमलों में ही मैंने पौधे लगाए हैं और एक एक गमले में मैंने कई कई सारे पौधे इस तरह से सेट कर रखे हैं, लगा रखे हैं। कहीं कहीं जहाँ जहाँ जगह मिलती है वहीं पे मैं पौधा कटिंग कहीं पे कहीं बे पौधे इस तरह से लगा देती हूँ तो अच्छे लगते हैं ऐसे ही। और अभी तो ये जले भुने पड़े हैं, काफ़ी ज़्यादा लू ने फूक दिए हैं तो अभी इनकी बरसात होएगी तो ग्रोथ होती रहेगी और मैं कटिंग करूँगी, कुछ इनमें से सूखे निकालूँगी, नए लगाऊँगी, कुछ कटिंग लगाऊँगी तो हमारा बगिया हरी भरी हो जाएगी बरसात के मौसम में। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो कैसा लगा आपको?